हेलो गाइज वल्कम बैक टू माई चानल डी आई वाई वी थारू मैं हुआ रातना विंटर्स में टेंपरेचर लो होने के वज़े से एक्स्टरानल बॉडी काफी ड्राय हो जाती है और सबसे ज़्यादा असर अगर हमें देखने को मिलता है तो हमारे बॉडी पे और हमारे ह बॉडी को तो कुछ देर मॉस्टराइज करके रख भी सकते हैं लेकिन हमारे हाथ पूरे दिन कुछ न कुछ एक्टिविटी में लगे हुए रहते हैं जिस वज़े से काफी एफेक्ट होते हैं खास करके हाउस वाइफ जो पूरे दिन किसी न किसी एक्टिविटी में बिज लेकिन इन समी के बावजूत भी अगर हम थोड़ी सी टाइम निकालते हैं और थोड़ा टाइम देते हैं तो चीजे बटर हो सकती हैं तो आज मैं आप लोगों से बस यही बाते करने आई हूँ कि हम लोग अपने बेजान हाथों में जान कैसे डाल सकते हैं तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें क्योंकि इस तरह की इंप्रोमेंटिव वीडियो में आप लोगों के लिए राती रहोंगी तो चलिए देख लेते हैं कि इसे बनाना कैसे है इसे बनाने के लिए चाहिए हमें अलोवेरा जेल मैं यहां पातन जली यूज कर रही हूं और लगभग में 3 टेबल स्पून में अलोवेरा जल यूज करूंगी Next time में चाहिए गुलाब जल मैं इस लिमिटी में लगभग 2 टेबल स्पून गुलाब जल एट करूंगी Then हमें लेनी है ग्ली सरीन लगभग 1 टेबल स्पून आप इसमें ग्ली सरीन एट कर दें और लगभग 1-2 पिंच आपको इस नहीं यहां कुझा टनु टना लेना हैं लगभग 1 पिंच आपको इस नहीं必要 अब हमें इन सभी इंग्रीडियंट्स को आपस में मिलाना है यानि के मिक्स करें इन सभी को अलवरा जल लोगों के हाथों में ट्राइनस के वज़े से जो फाइन लाइन्स आ जाते हैं उसे ठीक करता है अगर कोई कट के निशान है तो उसे लाइट करता है फिट के लिए हमारे जर्म्स को क्लीन करता है हमने इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में या किसी भी कांच की डिबिया में मेरे जैसे छोटी सी डिबिया अगर आपके पास है तो अब उसमें भी डाल करके आप इसे अच्छे तरीके से आप इसे सेव कर सकते हो काइस फिटकरी आड़ होने से यह लोशन जो है आपके हैंड को जॉंग फ्री रगता है और कोविट के टाइम के लिए तो यह बहुत ही अच्छा मर्श रवाइजर है वैसे तो आप इसे पूरे दिन एजली लगा सकते हो कोई प्रॉब्लम रही है उसमें लेकिन एक छोटी सी चीज है जो आपको करनी पड़ीगी जिससे आपके हाथों में बहुत अमेजिंग सी ग्लोव आ जाएगी देखो जब भी कोई आप मॉस्चुराइजर को डेट सेस को रिमूफ करने के बाद अगर आप अपलाई करते हो ना तो वो आपके हाथों की कॉलिटी को बहुत सुधाने में हेल्फ करता है आपके हाथ के जो फाइन लाइन हो जाते है उसको क्लियर करता है साथी साथ आपके हाथ के जो टेक्श्चर होते हैं उसको भी लाइट करने में हेल्फ करता है तो इसलिए हम यहाँ पे पहले अपने हैंड के जो डेट सेस होते हैं उसको क्लीन करेंगे रिमूफ करेंगे उस इसे भी इन में मिला दे दन मैं यहां पे थोड़ी सी हल्दी ले रही हूं आप इस पे हल्दी आड़ कर दो थोड़ी आप इसमें लेवन जूस मिला दो यह बहुत अच्छा वाक करेगा और इन सभी को आप मिला करके एक पेस्ट स्क्रब के रूप में आप तयार कर लो अब हम इसे अपने हाथों पे लगा करके अपने हैंड के डेट सेल्स को रिमूब करेंगे अपने दोलों हाथों को आप अच्छे तरीके से जेंटली रॉप करें इससे आपके हाथ बहुत अच्छे तरीके से क्लीन हो जाएंगे साल्ट हमारे हैंड के हाथ डेट सेल्स को क्लीन करता है और मॉशराइज करता है और कोई निशान हो तो उसे विसाफ करता है इस स्क्रब को आप सिर्फ रात को सोने से पहले एक बार डेली 2-3 मिनट के लिए अपलाए कर ले क्योंकि दिन भर के काम करने से जो हमारे हैंड में डेट सेल्स जो जम जाते हैं वो भी अच्छे तरीके से क्लीन हो जाएंगे अथ साथी अपके हाथों को आराम करने का थोड़ा वक्त भी मिल जाएगा जिसके अप्लाई करने के बाद नेक्स्ट मॉर्निंग आपके हाथों से बीबी सॉप्ट वाली फिलिंग आएगी दो से तीन मिनिट तक अपने हैंड्स को डेटसल्स को रिमूव करने के बाद आप अपने हाथ को अच्छे से वाश कर ले दो ले आप देख सकते हो इसके अपलाई करने से ही आपके हाथ बहुत ज़्यादा मॉश्यराइज हो जाते हैं आपके हाथ बहुत ही जादा सॉप्ट लगने लगेंगे यह जो आपके जो एक्सटा और उसे अपने हाथों पर लगा दोनों हाथों पर लगाते हुगे लगभग एक पिनट के लिए जिन भी आपने हाथों को मसाज कर ले इससे आपके आप बहुत अच्छे मुलायम हो जाएंगे जब आप नेक्स्ट मॉर्निंग उठते हो तो आपके हाथ बहुत ही जादा सॉप्ट और साइनी लगने लगेंगे इस स्क्रब को करने के बाद आप इस लोशन को थोड़ी सी आप इस तरीके से अपने हैंड पिले पूरे हाथों पे आप इसे अच्छे तरीके से मसाज कर लो मसाज करते हुए आप इसे एक मिनिट के लिए पूरे हाथों पे लगा लीजिए वाव क्या स्मेल है इन में इसे अब्जॉब करने दे एंड उसके बाद आप सो जाएं अब नेक्स्ट मॉर्णिग अब जब उठते हो ना उसके बात भी अगर आप अपने हाथों को देखते हो तो बहुत अच्छी वाली फीलिंग आपको मिलने वाली है क्योंकि तब तक भी आपके हाथ बिलकुल सौफ रहते हैं आपके हाथों बिलकुल बिल्कुल बिल्कुल अगर आप इस तरीके से डेली नाइट को स्कूब करने के बाद इस लोशन को अपलाए करते हो लगाते हो ना अगर वह इससे एक विग तक भी अगर आप वालो करते हो ना तो अपके हाथ में बहुत जादा सुधार आथा है और अगर कोई queries हो तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हो और आप मुझे insta भी मुझे follow करके वहां से भी आप मुझे direct पूछ सकते हो तो आप मुझे insta भी follow जरूर करो तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए बाबाई